हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका HEALTHY INDIA channel में। आज का टॉपिक बिल्कुल हटकर है। आज हम जानेंगे आयुर्वेद की ऐसी दो औषधियों के बारे में जो आपके घर में ज़रूर होनी चाहिए। ये आपको बहुत सारी बीमारियों से बचा कर रखती है। तो चलिए जानते हैं उन दो औषधियों के बारे में जिसका सेवन आपको डेली करना है। औषधि नंबर 1, शतावरी। देखिए, शतावरी औषधि का पाउडर आप लोगों के घर में ज़रूर होना चाहिए। ये औषधि आपकी बॉडी में वात और पित्त को बैलेंस करती है। तो जब भी आपको ऐसा लगे कि बॉडी में बहुत कमजोरी है, आपकी बॉडी सूखती जा रही है, यानी बहुत पतली होती जा रही है, मसल्स वीक हो रही है, उस कंडीशन में ये औषधि बहुत अच्छी मानी जाती है, स्पेशली लेडीज़ के लिए। आप आधे से एक चम्मच शतावरी पाउडर को लीजिए और एक ग्लास दूध को लीजिए। ऐसा करने से आपकी कमजोरी 15 से 20 दिन में ही ठीक हो जाएगी। ये उन महिलाओं के लिए बहुत अच्छा है जिनको हार्मोन इम्बैलेंस की प्रॉब्लम रहती है। ये हार्मोन को बैलेंस करती है और बॉडी की वीकनेस को भी सॉल्व करती है। इसके अलावा इस औषधि का इस्तेमाल डाइजेशन रिलेटेड प्रॉब्लम में भी किया जाता है, यानी ये आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करेगी। अगर आपका खाया गया खाना अच्छे से नहीं पचता है, खाना खाने के बाद वो खाना आपके मुंह में वापस आने लगता है, तो उस कंडीशन में ये औषधि बहुत अच्छी मानी गई है। ये आपके खाने को डाइजेस्ट कराने में मदद करती है। इसके अलावा ये औषधि रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाती है, यानी आपकी इम्यून पावर को बढ़ाएगी। तो ऐसे लोग जो हमेशा बीमार रहते हैं, कोई ना कोई प्रॉब्लम बॉडी में लगी रहती है, ऐसी कंडीशन में आपको इसे दूध के साथ लेना है। देखिए, आयुर्वेद में शतावरी औषधि को रसायन माना गया है, यानी टॉनिक माना गया है, तो इसका इस्तेमाल डेली आप लोगों को करना चाहिए, राइट। ये आपके ब्रेन को रिलैक्स करेगी, आपकी बॉडी को रिलैक्स करेगी, प्लस आपकी बॉडी में जो कमजोरी है उसे ठीक करेगी। लेकिन उसके साथ आपको कुछ रूल को भी समझना होगा। आप इसका इस्तेमाल आधे से लेकर एक चम्मच ही कर सकते हो, इससे ज़्यादा आपको बिल्कुल नहीं करना है। अब आप में से ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो शायद आयुर्वेद पर यकीन नहीं करते होंगे, वो साइंस को मानते होंगे, तो कोई बात नहीं, उन लोगों को भी यही औषधि का सेवन करना है, क्योंकि मॉडर्न साइंस भी यही मानता है कि इस औषधि के अंदर एंटीऑक्सीडेंट बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, जो आपकी बॉडी की सफाई करेंगे और आपकी बॉडी को बहुत सारी बीमारियों से बचाएंगे। इसके अलावा मॉडर्न साइंस के अकॉर्डिंग भी ये हार्मोन को बैलेंस करती है, प्लस आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन को ट्रीट करती है।
तो ये एक बहुत अच्छी औषधि है आयुर्वेद के अकॉर्डिंग भी और मॉडर्न साइंस के अकॉर्डिंग भी। इसका इस्तेमाल आप लोगों को डेफिनेटली करना चाहिए। अब बात करते हैं आयुर्वेद की दूसरी औषधि के बारे में। इसका सेवन भी आप लोग रोज कर सकते हो। वो औषधि है मुलेठी। मुलेठी यानी लिकोराइस। ये आयुर्वेद के अकॉर्डिंग ये औषधि आपकी बॉडी के अंदर वात और पित्त को शांत करती है। यानी आपकी बॉडी में अगर कहीं भी दर्द हो रहा है तो वो वात की वजह से है, उसे कम करने का काम करेगी ये औषधि। आपको बस मुलेठी के छोटे छोटे टुकड़े करने हैं और दिन भर में एक या दो बार इसे लेना है। आपकी बॉडी में जो वात बिगड़ गया है वो धीरे धीरे करके बैलेंस हो जाएगा। इसके अलावा मुलेठी का इस्तेमाल ऐसे लोग भी कर सकते हैं जिनको सर्दी जुकाम है, यानी बॉडी में म्यूकस लेवल बढ़ गया है। म्यूकस को कम करने के लिए भी ये औषधि बहुत अच्छा वर्क करती है। तो ऐसे लोग जिनका गला खराब है या गले में उनको कुछ अटका हुआ फील हो रहा है, इस कंडीशन में आप एक या दो बार दिन में मुलेठी का सेवन करिए। ये उस प्रॉब्लम को बहुत अच्छे से सॉल्व कर देगी। देखिए, ये औषधि सिर्फ आयुर्वेद में ही अच्छी नहीं मानी जाती, इसे मॉडर्न साइंस भी अच्छा मानता है। मॉडर्न साइंस के अकॉर्डिंग इस मुलेठी के अंदर ग्लाइसेरेजिन कंपाउंड पाया जाता है। ये एक्टिव कंपाउंड आपकी बॉडी के अंदर जाकर सूजन को कम करता है, इन्फेक्शन को ठीक करता है। यानी किसी को भी वायरल इन्फेक्शन हो जाए तो उस कंडीशन में मुलेठी की चाय बनाकर ली जा सकती है या मुलेठी का डायरेक्ट आप लोग सेवन कर सकते हो। ये आपकी बॉडी में जाकर वायरस को किल करेगी और वायरल इन्फेक्शन को ठीक करेगी। तो ये एक एंटीवायरल ड्रग के रूप में भी यूज़ की जा सकती है, राइट। इसके अलावा मॉडर्न साइंस में मुलेठी को एडेप्टोजेनिक भी बोला गया है, यानी ये आपके स्ट्रेस को कम करती है, आपके ब्रेन को रिलैक्स करती है। तो ये थी वो दो औषधि जो आप लोगों के घर में होनी चाहिए ताकि आप लोग ये सारी प्रॉब्लम से बच सको। तो I am sure आप लोग आज की ये वीडियो देखने के बाद इन औषधियों का अच्छे से सेवन कर पाओगे। और इसी तरीके की और भी नॉलेज अगर आप लोग जानना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि अगली बार हम जो भी वीडियो डालें वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। So friend, that is it for the day. I hope you like my session. If you really like it, then please subscribe it and share with your friends and family members. Till then, stay safe, stay healthy. Have a good day.